वेल, दोस्तों दोस्तों आज से करीब एक साल पहले मैंने दोस्तों एक वीडियो अपलोड किया था हमारे चैनल पर। तो उस वीडियो मैंने बताया है कि what you said first putty और primer, यानी कि हमारा जो सपनों का घर है, हमारे घर में सबसे पहले आखिर हम किसका उपयोग करें, तो क्योंकि हमें प्लास्टर हमारा रेडी है और प्लास्टर बोल रहा है कि भैया हमें पेंट करवाओ, और हमें हम दोस्तों ना तो एक अच्छा प्रोफेशनल एक्सपर्ट है और ना किसी से जानकारी हमारा है, हम सिर्फ एक घर का मालिक है और हमें नॉलेज ही नहीं है कि सबसे पहले हमें wall putty को चिपकाना है या फिर wall primer को करना है। और गलती तभी हो जाता है दोस्तों अगर हमारा पास कुछ समझ में हमें नहीं आता है और हम लोग छोड़ देता है पेंटर के ऊपर, तो उस टाइम दोस्तों गलती बहुत बड़ा हो जाता है। तो सवाल है कि आखिर हमें हमारा घर में सबसे पहले हमें किस चीज़ को करना है, किस पेन को करना है, क्या wall putty को करना है या फिर wall primer को करना है। तो दोस्तों ये जो wall putty और wall primer है ना, बारीकी से अगर आप लोग समझेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि मैं आपको क्या समझने के लिए कोशिश कर रहा हूं। तो सबसे पहले मान लीजिए ये आपका प्लास्टर का दीवार है, ध्यान से सुनना दोस्तों, ये आपका प्लास्टर का दीवार है। तो इस दीवार में मान लीजिए आप लोग इसमें wall putty नहीं करेंगे, तो अगर वो wall putty नहीं करेंगे तो कोई बात नहीं, इसमें सिर्फ आप लोग दो कोट का wall primer कर लो, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल में। करने के बाद सीधा आप उसमें इमल्सन पेन को कर सकता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन सवाल उठता है दोस्तों कि अगर हमें wall putty करना है तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, primer को या पुट्टी को, या बाद में पुट्टी की बाद भी क्या करना होगा। तो ये जो प्रोसेस है मैं आपको दोस्तों बता दूं कि जो wall putty है ना दोस्त, wall putty की लाइफ primer के बिना अधूरा है, है ना दोस्तों। जैसे कि हमारा पैरों में अगर एक चप्पल है तो वो बेकार है दोस्तों, क्योंकि दो अगर चप्पल नहीं होगा तो हम लोग चल भी नहीं सकता। यहाँ तक कि एक कंपनी का चप्पल अलग है और दूसरे पैरों में वो कंपनी का चप्पल भी अलग है, तो दोस्तों क्या आप लोग चल सकेंगे? बिल्कुल भी नहीं। वैसे ही अगर आप लोग wall putty करेंगे तो primer नहीं करेंगे तो आपका जो wall putty है दोस्तों कुछ ही दिनों में फेड हो जाएगा, खराब हो जाएगा, कवरेज नहीं मिलेगा। इसलिए वॉल primer को करना जरूरी है। तो सवाल घूम फिर कर यही आता है कि आखिर भैया हमें किसको करना है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, wall putty से, हालांकि wall putty के बैग में ही लिखा होता है कि wall putty से पहले primer का कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी कि wall putty से पहले primer करने का कोई जरूरत नहीं है। लेकिन अगर दोस्तों आप एक अच्छा लॉन्ग लाइफ चाहता है, एक अच्छा पकड़ चाहता है, जो आपका प्लास्टर है उसका जो बाली या फिर जो छोटा छोटा दोस्तों डस्ट पार्टिकल होता है, जो लूज एरिया होता है, उसमें एक कोट सबसे पहले primer करने से दोस्तों पूरा जो आपका प्लास्टर का दीवार है वो भी स्ट्रांग हो जाता है primer के साथ, क्योंकि जो primer है ना उसका क्षमता बहुत है दोस्तों।
पकड़ बहुत है। आप चीज़ एक चीज़ नोटिस करना कि थोड़ी सी भी primer अगर आपका साठ में आके गिर जाए तो आसानी से जाएगा नहीं दोस्तों, क्योंकि वो हार्ड केमिकल से बना हुआ है। इसलिए सही प्रोसेस यही है कि wall putty करने से पहले कम से कम एक कोट का भैया आपको wall primer करना जरूरी नहीं है दोस्तों। आप लोग सीधे wall putty भी कर सकता है, लेकिन एक कोट wall primer से करने से आपका जो दीवार है उसका एक अच्छा स्मूथनेस हो जाता है दोस्तों। और यहाँ तक कि एक कोट wall primer करने से आपका जो wall putty का है ना दोस्तों, wall putty का खर्चा बहुत ही गुना कम होता है। कि सबसे पहले जो आपका वॉल पर जो रफ एरिया होता है ना, उस रफ एरिया को ढक जाता है दोस्तों wall primer करने से। और जब भी उसमें हम लोग wall putty करेंगे ना तो वो काम जल्दी खींचेगा भी और जो दीवार है वो जल्दी फिनिशिंग भी आ जाएगा। तो मान लीजिए आपने एक कोट का सबसे पहले दीवारों पर wall putty का काम कर दिया है, करने के बाद दोस्तों फिर एक कोट सिर्फ किया दोस्तों wall primer सबसे पहले करने के बाद अभी आपको शुरू करना है wall putty. अब wall putty को भैया आपने फर्स्ट कोट कर दिया है, primer के ऊपर wall putty का फर्स्ट कोट हो चुका है। होने के बाद दोस्तों उसमें सेकेंड कोट भी आपने wall putty का अप्लाई कर दिया है। अब सेकेंड कोट अप्लाई करने के बाद जो आपका जो दीवार का जो wall putty है उसको आपको अच्छे से मजाई करना है। 180 जो सैंड पेपर होता है उससे दोस्तों अच्छे से घिसाई कर लेना है, वो भी लाइट लेके दोस्तों, ऐसा नहीं कि जब तक आप लोग ऐसे घिसाई करेंगे तो उसमें आपको पता ही नहीं चलेगा। एक लाइट ये जो आपको फोटो दिखाई दे रहा है दोस्तों, इस तरह से लाइट ऐसे करके लगाना, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि किस एरिया पर ऊंचा है और किस एरिया पर नीचा है। तो आप दोस्तों क्या किया, एक कोट सबसे पहले primer किया, उसके बाद दो कोट का wall putty कर दिया है। करने के बाद दोस्तों wall putty लगाने के बाद फिर आप अगर एक कोट कम से कम दोस्तों, अगर दो कोट है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एक कोट भी करने से दोस्तों आपका काम चल जाएगा। और आगे जाके आप लोग किसी भी इमल्सन प्लास्टिक पेन को कर सकता है दोस्तों, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ तक कि लग्जरी कैटेगरी का पेन भी कर सकता है दोस्तों wall putty के ऊपर। लेकिन एक प्रोसेस और भी है कि मान लीजिए मेरे दोस्त आपकी दीवारों पर बहुत ही ज़्यादा रफ है, बहुत ही ज़्यादा गड्ढा मड्डा कुछ भी है, और इस, उस सिचुएशन में आप लोग wall putty करेंगे तो wall putty का जो थिकनेस है वो भी मोटा हो जाएगा, क्योंकि wall putty का थिकनेस आपको सिर्फ डेढ़ एम एम तक ही रखना है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हो सके तो दो कोट का व्हाइट सीमेंट आप कर लो। दो कोट का व्हाइट सीमेंट करने से आपका जो दीवार है वो दीवार में काफी तरह की स्मूथ जो गड्ढा मड्डा या फिर रब है वो ढक जाता है दोस्तों। और दो कोट व्हाइट सीमेंट करने के बाद फिर करना दो कोट का wall putty, और दो कोट wall putty करने के बाद फिर आप एक कोट, क्योंकि wall putty के ऊपर एक कोट primer करने से भी काम चल जाता है, लेकिन बहुत अच्छे से करना होगा और हो सके तो दो कोट करने से और भी ज़्यादा बेटर है। तो अंत में आपको सिर्फ दो कोट का पेंट करना है और इस तरह से पेंट करने से आपका जो दीवार है उसमें बहुत स्मूथनेस आ जाएगा दोस्तों। और आपका जो आप, आपका मन में जो डाउट था वो भी डाउट दोस्तों क्लियर हो जाएगा, क्योंकि हर एक घर में यार ये प्रॉब्लम होता है, खास करके शर्मा जी को, कि उनको ही मैंने हर एक वीडियो को शर्मा जी के बारे में एक्सप्लेन किया है कि शर्मा जी को मालूम ही नहीं है कि सबसे पहले wall putty का काम किया है या फिर wall primer का। तो दोस्त wall putty पर भी दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने एक चीज़ बताया था और आज भी बताऊंगा कि wall putty करने से मैं ये दो गलती नहीं करना। एक गलती कि wall putty का थिकनेस डेढ़ एम एम तक ही रखना, डेढ़ एम एम से कभी ज़्यादा मोटाई नहीं करना। मोटा करने से आपका ही बहुत ज़्यादा नुकसान है दोस्तों। एक तो आपका wall putty ज़्यादा लगेगा, दूसरा दोस्तों आपका वॉल पर पापड़ी बन के निखर कर शुरू हो जाएगा, और तीसरा दोस्तों उसमें क्रैक्स आने का चांसेस है। इसलिए wall putty करने समय wall putty का थिकनेस दोस्तों डेढ़ एम एम से आपको कम ही रखना है, ज़्यादा आपको बिल्कुल भी नहीं रखना है। एक नंबर और दूसरी नंबर, एक घंटा के अंदर, एक से लेकर डेढ़ घंटा हाईएस्ट मैक्सिमम डेढ़ घंटे के अंदर आप लोग जितना भी wall putty अपने वॉल पर पुताई कर सकता है, लगा सकता है, उतना ही दोस्तों लगाना, क्योंकि पेंटर का यही गलती है दोस्तों कि wall putty जितना एक घंटे के अंदर काम नहीं कर सकता है उससे काफी गुना शान देता है दोस्तों, मिक्स कर देता है। I hope दोस्तों इस वीडियो पर अगर आपकी कोई डाउट है तो हमें कमेंट करना, आपके सवालों का जवाब जरूर देंगे। फिर मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।